सभी आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों का अपने all India anganwadi news channel की आज शाम सात बजे की सच्ची खबरों में स्वागत है। भाइयों बहनों, आपको अवगत कराना चाहेंगे, हाल ही में सरकार ने आंगनबाड़ी बहनों आप सबके मानदेय में वृद्धि की, लेकिन वहां की आंगनबाड़ी बहनों को वो मानदेय वृद्धि रास नहीं आई। बहनें उस मानदेय वृद्धि से खुश नहीं हैं, यानी असंतुष्ट हैं, जिसको लेकर के काफ़ी बातें सोशल मीडिया से मीडिया में भी दिखाई दे रही हैं कि आंगनबाड़ी वर्कर मानदेय से असंतुष्ट हैं। राज्य मंत्री बोली हैं सुविधाएं और बढ़ेंगी। तो आइए देखते हैं कि आखिर आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय वृद्धि से जो बहनें खुश नहीं हैं, उनके बाद अब विभाग की सरकार की क्या प्रतिक्रियाएं हैं, मंत्री जी का क्या कहना है, आखिर किस तरह की और सुविधाएं बढ़ेंगी। दरअसल मानदेय को लेकर के आपको अवगत करा दूं कि चौदह हजार रुपया आंगनबाड़ी बहनों को अब सरकार देगी, जिसके बारे में एक ये आर्टिकल भी आया था, मनोहर लाल का एक ये बढ़िया सा सौगात था हरियाणा की आंगनबाड़ी बहनों के लिए, जिसमें मंत्री कमलेश टांडा उन्होंने भी अभी अपना जो बयान दिया है उसको भी मैं बताऊंगा। बाकी ये जानकारी आप ऑल इंडिया पर पहले ही देख चुके हैं। हाल ही में आप सबको मैंने बताया था कि जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बहनें 10 साल से अधिक सेवा दे चुकी हैं, उन सब आंगनबाड़ी बहनों का अब जो मानदेय है जो बढ़ा दिया गया है तेरह सौ उनतालीस रुपया, तो अब जो टोटल हो गया वो चौदह हजार रुपया आंगनबाड़ी बहनों को हरियाणा में मिलेगा। और जो आंगनबाड़ी बहनें 10 साल से कम सेवा वाली हैं और जो मिनी आंगनबाड़ी बहनें हैं, उन दोनों लोगों को बारह हजार पाँच सौ रुपया अब मिलेगा टोटल पैसा। और बात करें अगर सहायिका बहनों की, तो सहायिका बहनों को साढ़े सात हजार रुपया मानदेय मिलेगा। ये जानकारी हरियाणा राज्य की बहनों के लिए बताई गई। इतना ही नहीं, कार्यकर्ता बहनों को जो आंगनबाड़ी बहनों के लिए एक लाख रुपया रिटायरमेंट का प्रावधान था, उसको बढ़ाकर सरकार ने दो लाख कर दिया। और जो सहायिका बहनों का पचास हजार रुपया रिटायरमेंट प्रावधान था, उसको बढ़ाकर के एक लाख कर दिया। वहीं सालाना वर्दी भत्ता आठ सौ रुपये से बढ़ाकर पंद्रह सौ सरकार ने कर दिया। ये चीजें हरियाणा से निकल के आई, लेकिन हरियाणा की आंगनबाड़ी बहनों को ये चीजें रास नहीं आई और वो बहनें इन बढ़ोतरियों से खुश नहीं हैं। तो जिसको लेकर के कुछ चीजें सोशल मीडिया मीडिया में प्रसारित हो रही हैं, आइए उन पर भी हम फोकस करते हैं कि आखिर हमारी बहनों को हरियाणा में किन चीजों की मांग थी और वो अभी भी किन चीजों को लेकर के सरकार से चाहती हैं कि सरकार उनकी उन चीजों पर विचार करे। तो देखिएगा यहां पर ये एक पूरा आर्टिकल आया कि मानदेय में बढ़ोतरी के बावजूद आंगनबाड़ी वर्कर और हेल्पर संतुष्ट नहीं है, यानी खुश नहीं है। बढ़े मानदेय और रिटायरमेंट लाभ को आंदोलन की जीत बताते हुए महंगाई भत्ते, बकाया मानदेय व अन्य प्रमुख मांगों को लेकर आंगनबाड़ी वर्कर 28 नवंबर को पंचकूला में निदेशक कार्यालय पर प्रदर्शन की तैयारी में है। इस पर महिला बाल विकास मंत्री कमलेश टांडा इन्होंने कहा कि आ, आगे आंगनबाड़ी वर्कर हेल्पर की सुविधाओं में और बढ़ोतरी लाएंगे। देखो, मंत्रियों का ये हमेशा से कहना ही होता है कि हम आगे और करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, तो उनका एक तरह से ये हमेशा का रहता है। आंगनबाड़ी वर्कर और हेल्पर यूनियन की प्रदेश अध्यक्ष देवेंद्री शर्मा और महासचिव शकुंतला ने कहा कि मुख्यमंत्री द्वारा आईसीडीएस योजना को बहुत जरूरी योजना बताना और आंगनबाड़ी वर्कर हेल्पर के काम के महत्व को दर्ज करना लंबे आंदोलन की जीत है। इसीलिए मुख्यमंत्री द्वारा वर्कर्स के मानदेय में तेरह सौ उनतालीस रुपया दस वर्ष के अनुभव से कम को जो है ग्यारह सौ एक रुपया इतने तथा हेल्पर के मानदेय में सात सौ उन्नीस रुपया की बढ़ोतरी की गई। इसीलिए इन कैटेगरी को क्रमशः चौदह हजार, बारह हजार पाँच सौ और साढ़े सात हजार रुपया मानदेय मिलेगा। यूनियन ने इस बढ़ोतरी को जो है नाकाफी बताया। यूनियन नेताओं ने कहा कि सरकार ने सितंबर 2018 से केंद्र सरकार को उनके 1500 और साढ़े सात सौ रुपये की बढ़ोतरी को पाँच साल बाद लागू करने की घोषणा की। इस अवधि का एरियर जो यहाँ पर मान लिया गया। बुनियादी तौर पर मानदेय में बढ़ोतरी भी बाकी है। रिटायरमेंट लाभ वर्कर का दो लाख और हेल्पर का एक लाख किया जाना तथा वर्दी भत्ता बढ़ना एक सकारात्मक उपलब्धि है। उन्होंने कहा है कि यहाँ पर 25% वर्कर को सुपरवाइजर पदोन्नति बिना किसी शर्त के हो और 50% प्रतिशत जो है होना चाहिए। संगठन नेताओं ने कहा महंगाई भत्ता आंगनबाड़ी वर्कर को कुशल अर्धकुशल श्रेणी में शामिल करने, तीस हजार वर्कर और हेल्पर्स पर हड़ताल अवधि का तीन महीने का कटा हुआ वेतन जारी करने और सरकार ने कई जो कोई घोषणा नहीं की है। तो इसके लिए अगर यूनियन प्रयासरत है तो बहुत अच्छी बात है कि अपनी बहनों का धरने के दौरान कटे हुए मानदेय को लेकर के भी ये अट्ठाईस को प्रदर्शन हो रहा है। तो ऐसे में ऑल इंडिया भी कहेगा कि आप सब बहनें जो हैं वो अपनी उन बहनों का साथ दें जिनका मानदेय कटा है, ताकि उनका भी जो है मानदेय मिल सके। साथ ही आंगनबाड़ी वर्कर के आंगनबाड़ी के दौरान दर्जनों लोगों पर दर्ज पुलिस मुकदमे अभी तक वापस नहीं लिए गए, उनको भी वापस लिया लिया जाए, वो भी बहुत जरूरी है। ऑनलाइन काम को लेकर वर्कर्स का दमन किया जा रहा है। आंगनबाड़ी केंद्रों का कई साल से तय किराया नहीं मिला। इसी प्रकार से तीन साल से ईंधन का पैसा नहीं मिला। मोबाइल फोन तीन साल पहले मिलना चाहिए था जो अभी तक नहीं मिला। हेल्पर के हजारों पद खाली पड़े हैं जिन्हें नहीं भरा जा रहा। यहां तक कि सीडीपीओ, पीओ इनके भी बड़ी संख्या में पद खाली पड़े हैं। तो देखो, अच्छी मांगों को लेकर के दरअसल अट्ठाईस नवंबर को पंचकूला में बहनें प्रदर्शन करेंगी, तो इस बात का भी ध्यान रखें कि केवल मानदेय वृद्धि से नाखुश होकर के बहनें प्रदर्शन नहीं करने जा रही हैं, बहनें जा रही हैं अपनी पिछली समस्याओं को, अपनी मांगों को पूरा करवाने के लिए, जिनमें कई बहनों की यहाँ पर मानदेय रोका गया, तरह तरह से चीजें जो हुई हैं, मुकदमे जो हैं उनको वापस लिया जाए, उन सब चीजों को लेकर के भी बातें निकल के आ रही हैं। वहीं पर जिम्मेदार बेहतर तरीके से।
जो है यानी ज़िम्मेदारी बेहतर तरीके से निभाने के लिए उत्साह वृद्धि हो, इस तरह से टांडा कह रही हैं। महिला बाल विकास मंत्री कमलेश टांडा ने कहा है कि मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने अच्छे अभिभावक की तरह प्रदेश की आंगनबाड़ी वर्कर और हेल्पर को मानदेय समेत विभिन्न सुविधाओं में बढ़ोतरी की है। सरकार द्वारा दिए जा रहे मान सम्मान से प्रदेश की हज़ारों आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका ने अपनी ज़िम्मेदारी को बेहतर तरीके से निभाते, निभाने के लिए उत्साह वृद्धि होनी चाहिए। उन्होंने कहा, सरकार ने नौ सालों में सभी के हितों को पूरा ख्याल रखा है। भाजपा सरकार ने आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका के लिए सुविधाएँ कांग्रेस शासन से अच्छी बढ़ाई हैं, इस तरह से उनका अपना कहना है। देखो, एक ये भी बीजेपी सरकार वहाँ पर और एक यूपी में भी बीजेपी सरकार, यहाँ बाबा जी कुछ नहीं दे रहे हैं। आधा मानदेय है आपके हरियाणा से, ये समझ लीजिएगा, आधा मानदेय, जबकि यूपी सरकार को सोचना चाहिए इस बारे में। लेकिन यहाँ पर सारी राजनीति किन मुद्दों पर खत्म हो जाती है वो बताने की आवश्यकता नहीं है। तो कहने का तात्पर्य यही है कि भाई एमपी में भी एक सरकार है बीजेपी की, वो भी पैसा दे रहे हैं अपने यूपी से डबल, हरियाणा में भी यूपी से डबल। तो सोचिए जरा, आखिर उत्तर प्रदेश में भी डबल इंजन की सरकार है, मात्र साढ़े छह हजार, छह हजार, सात हजार इतने में पैसों में बहनों को गुजर बसर करना पड़ रहा है। तो बाबा जी को भी ध्यान देना चाहिए ऐसे मामलों में। बाकी यहाँ पर बहनें जो प्रदर्शन करेंगी अट्ठाईस को, वो केवल मानदेय से नाखुश होकर के नहीं, वो चाहती हैं भाई मानदेय और बढ़े, लेकिन उनकी समस्याएँ और भी हैं, उन पर भी विभाग निदेशालय वार्ता करे, जैसे कि मुकदमे वापस लिए जाएं, जैसे कि बहनों का मानदेय रुका हुआ वो जो है जारी किया जाए, एरियर का भुगतान हो जो पंद्रह सौ वृद्धि मोदी सरकार ने की थी उसको हरियाणा सरकार ने काफ़ी समय बाद लागू किया था, तब उन्होंने हवाला दिया था कि हमारी सरकार दे रही है या अपने हिसाब से जो बजट था, बाकी इन चीज़ों को लागू किया गया, अब तो उसका एरियर भुगतान बहनें मांग कर रही हैं। तो इन चीज़ों पर विभाग एक बार अपना संज्ञान ले और चीज़ों को करे। बाकी अगर हम देखें मानदेय वृद्धि की, तो मानदेय वृद्धि तो मेरे हिसाब से चौदह हजार जो है ठीक ठाक सरकार ने दी है अपने कार्यकालों में, क्योंकि जो कि वहां पर जब से बीजेपी आई है तब से पैसा बढ़ा है। साढ़े सात हजार रुपया बताया गया था सरकार ने मनोहर लाल जी के इस आर्टिकल में कि साढ़े सात हजार मानदेय दो हजार चौदह के टाइम पर था जब अन्य सरकारें थी। बीजेपी के आने के बाद से अब इतना सब उनके वहां पर हो गया। लेकिन यहीं पर हमारे यूपी की अगर देखी जाए हालात, तो यहाँ पर बीजेपी आई है उसी टाइम से आई, लेकिन यहाँ पर कुछ बदला नहीं, यहाँ पर इतने सालों में कुछ बदला नहीं। सरकार ने यहाँ तक कि बहनों के साथ वादा भी किया था घोषणा पत्रों में लिखित में, उसके बावजूद भी उन चीज़ों को पूरा नहीं किया और ना ही उसको पूरा कराने के लिए जो है यहाँ पर चीज़ें उतने बेहतर ढंग से हो पाई। धरने भी हुए, लेकिन वो भी आप देखते हैं कोई पंद्रह सौ में लटक गया, कोई बस इतने में ही आकर के बातें खत्म हो गई। यहाँ का एक सबसे बड़ा दुख यही है कि यहाँ पर यूनियनों का ज़्यादा संख्या में होना, जो कि आंगनबाड़ी बहनों की ताकत को ख़त्म करता है और इसीलिए कभी भी बहनों की यूनिटी दिखाई नहीं देती। स्वयं की बहनें स्वयं की बहनों की टांग खींचती नजर आती हैं, कहीं इस जिले में तो कहीं उस जिले में, वो फलानी यूनियन की, ये ढमाके यूनियन की, वो उनको रोक रही, ये इनको रोक रही, बस इसी चक्कर में पूरे प्रदेश की आंगनबाड़ी बहनों का बंटाधार हुआ पड़ा है। अगर आप इन बातों से सहमत हैं तो कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रियाओं को साझा करना। साथ ही साथ देखिएगा यहाँ पर इसी से संबंधित एक ये पूरा लेख भी है जारी करता पुष्पा दलाल, महासचिव आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सहायिका यूनियन हरियाणा से, और इसमें कुछ लिखा गया इन चीज़ों को लेकर के। वही पंद्रह सौ रुपये जो आंगनबाड़ी बहनों को साढ़े सात सौ सहायिका को जो बढ़ाए गए थे मोदी सरकार के टाइम पर, बढ़ी हुई रकम को सरकार जो है जो है लागू नहीं किया, दिया नहीं है एरियर स्वरूप, तो उसी को लेकर के लिखा गया कि सभा का संचालन करते हुए राज्य महासचिव पुष्पा दलाल ने कहा कि मुख्यमंत्री ने आंगनबाड़ी के बारे कल चंडीगढ़ में जो घोषणा की है उसमें महंगाई भत्ते का कोई जिक्र नहीं। वर्ष 2018 में प्रधानमंत्री द्वारा घोषित पंद्रह सौ रुपये, साढ़े सात सौ रुपये मासिक की बढ़ोतरी की रकम का भुगतान करने पर फिर एक बार चुप्पी साध ली। इस मद में प्रदेश की हर आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को नब्बे हजार रुपया, सहायिका को पैंतालीस हजार रुपया बनते हैं, जिन्हें हरियाणा की खट्टर सरकार दबाए बैठी है। तो ये भी एक बड़ी रकम है, आंगनबाड़ी बहनों को नब्बे हजार रुपये मिलने चाहिए हैं और सहायिका बहनें पैंतालीस हजार, इतने रुपए की हकदार हैं वो सब बहनें। अब आप सोचिएगा जो कि पंद्रह सौ मोदी सरकार ने बढ़ाया था और सरकार उन पैसों का भुगतान नहीं की है, इसलिए यहां पर यह बोला गया। इसके अलावा वर्ष 2022 में हुई हड़ताल के दौरान हर कार्यकर्ता के करीबन छत्तीस हजार रुपये और सहायिका के अठारह हजार रुपये नाजायज ढंग से काट लिए गए, जबकि समझौते के अनुसार सिर्फ सौ रुपये ही कटौती करनी थी, सहमति बनी थी। सरकार ने इन रकम का भी भुगतान नहीं किया। वर्दी की रकम दो हजार होनी चाहिए थी, विभागीय पदोन्नति सर्विस की व्यवस्था के आधार पर होनी चाहिए थी। लिखित परीक्षा के प्रावधान का कोई जो है यहाँ पर विरोध किया गया। तो भाई प्रमोशन तो सही बात है, प्रमोशन जो होना चाहिए विभागीय इस तरह से आपने यूपी में भी देखा है, अन्य राज्यों में भी देखे होंगे, बिना परीक्षा के प्रमोशन होते हैं। सीधी भर्तियों में परीक्षाएं होती हैं, लेकिन प्रमोशन में आपने ऐसे ही देखा होगा अक्सर, खासकर हमारे विभाग में। तो बाकी वही चीज की बहनों ने मांग की है। अब यहां पर लिखा गया है आठ अक्टूबर को भिवानी में प्रदेश स्तरीय रैली में कृषि मंत्री जेपी दलाल के माध्यम से मुख्यमंत्री जी के नाम अपना ज्ञापन दिया था। इन सब चीजों को लेकर के भी बातें लिखी गई हैं, तो आप लोग इस बारे में क्या कहना चाहते हैं, अपनी प्रतिक्रियाओं को कमेंट में दर्शा सकते हैं।